सक्शन नहीं कर सकते इसको। कुछ नहीं वो दीदी। ला दूसरा ग्लव्स पहन, फटाफट एंट्री डालनी है इसकी।
दोस्तों स्टार्टिंग में जो आप लोगों ने वीडियो देखी वो वीडियो और एक न्यूज़ का लिंक आप में से एक बच्चे के द्वारा मेरे साथ में शेयर किया गया कि सर क्या ये सही है, एक रेयर बच्चा पैदा हुआ है जिसको एलियन बोला जा रहा है और ये भी बोला गया कि ये जो बच्चा है ये हर घंटे 1 फीट के करीब इसकी हाइट जो है वो बढ़ रही थी। फिर इसके बाद में लोग जो है वहाँ पे डरने लगे तो इसको 50 जहर के इंजेक्शन दिए गए इसको मारने के लिए, फिर भी ये बच्चा नहीं मरा। इसके बाद में फिर इसका गला काट कर मारा गया और फिर तब जाकर इसकी डेथ हुई। तो ये बातें सामने निकल कर आई। पर लेकिन रियलिटी में जब मैंने इसके ऊपर रिसर्च की, थोड़ी स्टडी की, तो मेरे सामने कई सारे फैक्ट्स निकल कर आए। ये ऐसी एक डिसऑर्डर है जो कि एक जेनेटिक स्किन डिसऑर्डर है जो कि बॉडी को काफ़ी नेगेटिव तरीके से इम्पैक्टेड करती है। और ऐसा नहीं है ये केस हमारे ही देश में निकल कर आया, दुनिया भर में ऐसे बहुत सारे केसेस आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे और कई सारे बच्चे जो हैं सर्वाइव भी किए हैं इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर से। तो ये क्या है पूरा डिसऑर्डर, इस बीमारी के बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। क्या इसका कोई इलाज है, हमारे देश के अंदर में इसके कितने केसेस देखने को मिले हैं, अगर किसी को ये बीमारी हो जाती है वो बच्चा किस पर्टिकुलर जो डिसऑर्डर है स्किन का उसका जीन कौन सा है जो इफेक्ट हो रहा है जिसकी वजह से डिसऑर्डर बॉडी के अंदर देखने को मिल रहा है। और कुछ ऐसे केसेस भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जिसमें आप लोग समझ पाएंगे कि बच्चा जो है वो सर्वाइव भी किया है। तो इसके साथ में एक एक कर कर पॉइंट हम लोग कवर करते हुए चलेंगे। ओके, सबसे पहले मैं आप लोगों को इस डिसऑर्डर का नाम बताता हूं। इसको बोलते हैं Harlequin Ichthyosis. ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जो कि आप लोग देखते हैं काफी रेयर है। और इसमें दिक्कत क्या देखने को मिलती है, जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पर पिक्चर में देखा है, हो क्या रखा है बेसिकली पूरी बॉडी के ऊपर अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे क्रैक्स पड़े हुए हैं। जैसे एड़िया फट जाती है, आप लोगों ने देखा होगा ना, एड़िया जब फट जाती है तो उसमें नीचे एक तरीके से रेड रेड स्किन भी दिखने लगती है, कई बार ब्लड भी आने लगता है। तो बिल्कुल वही पैटर्न आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये पूरी स्किन कवर करता है, यानी कि फेस, गला, पैर से लेके मैंने एक तरीके एडी से लेके चोटी तक आप लोग ऐसा बोल सकते हैं, पूरी बॉडी को इसी तरीके से कवर यहाँ पर किया जाता है। तो ये एक डायमंड शेप में भी कई बार देखने को मिलता है। और ये इस तरीके जो फिशर जो क्रैक हैं ये सेपरेट रहते हैं अलग अलग पार्ट में, जिससे कि काफी ज्यादा डिफॉर्म रहती है बॉडी, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। ये जो बीमारी है ये अगर बात करूं इसकी संख्या के बारे में तो 3 मिलियन अगर बच्चे पैदा होते हैं, यानी कि 30 लाख अगर बच्चे पैदा होते हैं तो उसमें से एक बच्चा ऐसा होता है जो इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर से पैदा होता है। और इसमें जो जीन इफेक्ट होता है वो होता है ABCA12 gene effect होता है। और सबसे बुरी बात यहाँ पर यह है कि आज तक इस बीमारी का कोई ट्रीटमेंट नहीं है।
यानी कि अगर कोई बच्चा पैदा होता है इंडिया के अंदर, जैसे 3 केसेस अब तक देखने को मिले, तो जो इंडिया के अंदर 3 केसेस देखने को मिले तो वो तीनों के तीनों केसेस जो हैं वो यहाँ पर बड़े ही जल्दी यानी चंद ही घंटों में उन बच्चों की डेथ हो गई, वो सर्वाइव नहीं कर पाए। पर लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि दुनिया में केसेस जो हो रखे हैं वो सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो इस बीमारी के बाद में सर्वाइव भी कर पाते हैं, पर लेकिन चांस काफी कम है बच्चे के सर्वाइवल का अगर किसी को ये बीमारी होती है तो। जो लास्ट केस हमारे देश में इसका देखने को मिला था ये C-सेक्शन डिलीवरी थी। तो यहाँ पर जब ये डिलीवरी हुई तो ये 20 ईयर ओल्ड एक मदर थी जो कि उत्तर प्रदेश से आती है। हालांकि कई सारे उत्तर प्रदेश, कुछ बिहार, मतलब पूरे देश के अंदर में टोटल मिला के 3 केसेस आप लोगों को ऐसे देखने को मिले टिल डेट जब हम लोग इसके बारे में बातें करते हैं। यहाँ पर जब बात करते हैं इस पर्टिकुलर C-सेक्शन के बारे में तो यहाँ पर ये फुल्ली डेवलप नहीं हो पाते ऑर्गन। इवन ये भी बताया जा रहा है कि अगर कोई बच्चा ऐसा होता है तो यहाँ पर ये भी आइडेंटिफाई नहीं किया जाता है इनिशियल फेज में तो कि ये जो बच्चा है ये बेबी बॉय है या फिर बेबी गर्ल है, यानी कि बच्चे को आइडेंटिफाई भी नहीं कर पाते हैं। पर लेकिन आगे चलकर आइडेंटिफिकेशन आप लोग देखते हैं, जैसे यहाँ पर आप लोग मेल देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग फीमेल देख सकते हैं। तो बॉडी के कई सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जो एक तरीके से आगे चलकर फिर थोड़ा डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं। आप लोगों ने खुद भी देखा होगा जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी जो स्किन होती है कितनी नहीं एक मासूम सी होती है, क्यूट सी सॉफ्ट सी स्किन होती है। पर लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो वैसे वैसे हमारी स्किन जो है वो भी टाइट होना स्टार्ट हो जाती है और उसके बाद में बॉडी में उसी हिसाब से चेंजेस होना स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे एरिया में जैसी नेचर के अंदर में हम लोग रहते हैं, जैसी चीज़ें हम लोग खाते पीते हैं। पर लेकिन जो सबसे बड़ी बात है जो यहाँ पर सोचने वाली कि अभी भी कुछ ऐसी बीमारियां हैं, कुछ क्या बहुत सारी ऐसी बीमारियां अभी सामने निकल कर आ रही हैं। जैसे अभी आप लोगों ने कोरोना देखा, ऐसे ही आप लोग इस बीमारी को बोल सकते हो कि जिनका इलाज जो है वो अब तक हमारे पास में नहीं है, कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अगर कोई ऐसा बेबी जो है इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर के साथ में पैदा होता है तो यहाँ पर सर्वाइवल का बहुत ही कम चांसेस है, जैसे मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर बताया। और एक तरीके से जब इस तरीके की स्किन यहाँ पर हो जाती है तो आप लोग खुद सोचो यहाँ पर किस तरीके से आगे चलकर चीजें जो है एक तरीके से रिकवर हो पाएगी। नॉर्मल अगर थोड़ा बहुत कोई डिफॉर्मेशन बॉडी के अंदर हो जाता है वही रिकवर करना मुश्किल हो जाता है, और पूरी बॉडी के अंदर इस तरह की सिचुएशन। तो हमारी कंट्री के अंदर तीनों केस हुए और चंद घंटों में तीनों ही तीनों केस जो हैं वो बेसिकली उनकी डेथ हो गई। तो ये थी यहाँ पर न्यूज़। तो मुझे नहीं पता यार, जो यहाँ पर बच्चा पूछ रहा था कि सर ये जहर के इंजेक्शन दिए गए और वो दिया गया, मैंने इसको चेक किया तो मुझे कोई ऐसी जो चीज़ है वो निकल कर नहीं आई। वो जो न्यूज़ थी उसका आप लोग सर्च भी कर सकते हैं यहाँ पर। बल्कि ये वीडियो जो थी ये रोते हुए बच्चे की, तो ये चंद ही घंटों में जो है इस बच्चे की डेथ हो गई, वो मुझे थोड़ा सा इसमें फिर मैंने सर्च किया तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो मेरे सामने निकल कर आई। पर लेकिन ये जो डिसऑर्डर है इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, जब ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं तो एग्जाम में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस पर्टिकुलर बॉडी पार्ट से रिलेटेड है ये डिसऑर्डर। तो इस तरीके से आप लोगों को हेल्थ से रिलेटेड जो इशू है उसके साथ में इसको कनेक्ट करके देख सकते हैं, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, I hope कि ये जो इन्फॉर्मेशन है आप लोगों को का ज्ञानवर्धक, आप लोगों को ज्ञानवर्धक लगी होगी। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।